दोस्तों आज हम Swallowed Star की न्यू एपिसोड 68 को डिटेल में explain करने वाले हैं। इस वज़े से आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। हमारा एपिसोड start होते ही सबसे पहले हम देखते हैं लूओ फांग को। जहां पर फांग हौंग के पास आ जाता है। और आते ही उसे कहता है कि हौल मास्टर मैं अपनी आइटम्स को ट्रेशर के साथ में एक्सचेंज करने के लिए आया हूँ। जिसके साथ ही हौंग उसे पास बैठने के कहता है। और जैसे ही लूओ फांग यहाँ पर बैच जाता है तो उसी के साथ ही वहाँ पर सारे स्क्रीन ओपन हो जाती है, जहाँ पर सारे ट्रेशर की डिटेल मौजूद होती है, और उसी के साथ ही लूओ फांग इन्हें चेक करना शुरू कर देता है, और लूओ फांग इसे चेक कर लूओ फांग और उपर जाता है तो उसी के साथ ही बबाता उसे कहती है। लूओ फांग यहाँ पर एक ट्रेशर मौजूद है, जो की काफी अमेजिंग है। जिसके साथ ही लूओ फांग कहता है, क्या ये वही ग्रैविटी चेम्बर नहीं है, जो की अनीस इन हाल मास्टर मैं इसमें मौजूद ग्रेविटीनल सिविलाइसेशन्स रूम को लेना चाहती हूँ, और इसकी साथ ही हॉंग इसकी डील से काफी ज्यादा खुश हो जाता है, जिसके साथ ही लूओ फांग 2000 येर वोल्ड की ब्लाक एबनी रूट, दो ड्रेगन बलड्स को भी ले लेता है, spirit of seven plants को भी ले लेता है, जिसके साथ ही हॉंग उसे कहता है, तुम्हारे ये सारी डील टोटल 110 स्टार्स के करीब बनते हैं, जिसके ये तुम्हें 5.5 वोड क्रिस्टल देने हूँगे, तुम्हारे 0.5 वोड क्रिस्टल पहले ही मेरे पास मौजूद है, जो वो लूओ फांग उसे वुड क्रिस्टल पे कर देता है। जिसके साथ ही लूओ फांग अपनी डील कम्प्लीट करकर बाहर आ जाता है। जिसकी साथ ही जैसे ही हमारा यूओ चेंज होता है। तो हम लोग देखते हैं लूओ फांग को जो की लेडी इसादोरा की सामने बेटा होता है। और इसी की साथ ही लेडी इसादोरा से कहता है वुड क्रिस्टल जिसके साथ ही लेडी इसादोरा उसे कहती है। मैं आपके साथ directly money point से बात करती हूँ, क्या आपके पास leader Hong के साथ deal करने के बाद अभी भी अगर कोई wood crystal मौजूद है, तो हमारा HR Alliance उसे market price से 3 times ज्यादा पे करने के बाद हासल करने में interested है, मगर उसकी साथ ही बबाता काफी shock होती है, और उसकी साथ ही कहती है, सिर्फ triple times market price, क्या तुम्हें इस बात का पता है, कि तुम तुम लोग अगर market prices से 100 times देने के लिए तयार हो भी जाओ, तो फिर भी तुम लोग wood crystal की real value को नहीं समझ सकते, जिसके साथ ही लूओ फांग अपनी mind में सोचने लगता है, मगर बात जब wood crystal की की जाए, तो कोई भी एक wood crystal किसी 8 या 9 level student warriors को star traveler level तक पहुँचा देता है, और उसकी साथ ही साथ HR alliance के पास काफी बड़ी amount भी मौजूद है, जिसकी वज़े से ऐसा भी हो सकता कि वह लोग अपनी money का यूज करते हुए wood crystal को हासल करने की काफी कोशिश कर रहे हैं, जिसकी साथ ही बबाता दोबारा से कहती है, wood crystal को यूज कर कर star traveler level के fighters को bond करना हम लोग सिर्फ ऐसा करकर अपनी resources को जाया करने वाले हैं, मगर उसकी साथ ही बबाता की mind में एक और idea आता है, जिसकी साथ ही लोफांग से कहती हैं, तो पहली लेडी इसादोरा से spaceship या फिर material की scrap के बारे में पूछ सकते हो, जिसकी साथ ही लोफांग लेडी इसादोरा से कहता है, आपको इस बात का अच्छे से पता है कि किसी भी star traveler level के साथ money की deal करना या फिर money की बात करना कोई भी माइने नहीं रखता, क्योंकि जबके वक्त कोई भी practice onal level पर पहुंच जाता है, तो उसे money के rate नहीं रहती, क्योंकि उसकी पास इतनी ज़्यादा money पहले ही मौजूद होती है कि वो दुनिया में जो चाहे वो ले सकता है, मगर मेरी कुछ hobby जरूर मौजूद है, मुझे spaceship उनकी material को जमा करना काफी अच्छा लगता है, उसकी साथ मुझे अनीस इन civilization को एक्सप्लो करना काफी अच्छा लगता है, इस पर इसादोरा एक दफा के लिए काफी ज़्यादा शौक होती है, मगर उसकी साथ ही low fang की deal पर मान जाती है, और उसकी साथ ही low fang से कहती है कि आप भी अपनी बात करने में काफी ज़्यादा direct है, मैं त्री दिन के बाद सारे items की lids को तैयार करवा दूंगी, और मैं आपके साथ transition और deal करने में काफी ज़्यादा interested हूँ, और आपका deal को complete करूंगी, जिसके साथ ही ये deal complete हो जाती है, और इसकी साथ ही low fang अपनी city में वापस आ जाता है, जहां पर जैसे ही low fang अपने घर पहुंचता है, उसकी साथ ही आते ही अपनी father और mother, उनके brother को spirit of plants को दे देता है, जो सब इनको खाने के लिए होता है, और जैसे ही ये सभी लोग इस plants को खा जाते हैं, तो उसकी साथ ही low fang बबाटा से अपनी family की physical fitness को चेक करने का कहता है, जिसकी साथ ही बबाटा का intelligent system fang की father की power को चेक करता है, जो की student level 3 पर होती है, जिसके बाद बारी आती है fang की mother की, जिनका power level student 2 तक पहुँच चुका होता है, जिसके बाद बारी आती है fang की brother की, जो की student 3rd type पर होता है, जिसकी साथ ही fang के brother कहता है, क्या हम लोग शुरू से ही practice nurse थे, और हम लोग भी वरियस थे, जिसकी साथ ही fang की father उसे कहते हैं, आखिरकार तुने अभी अभी हमें खाने के लिए क्या दिया है, जिस पर लोग फang उन्हें बताता है कि यह सिर्फ कुछ common चीजे थी, जो की आसानी से तो नहीं मिलती, मगर मेरे लिए इन्हें हाजल करना कोई भी मुश्किल काम नहीं था, और उसकी साथ ही लोग फang अपने father को move करने के लिए कहता है, और जैसे ही लोग फang के father अपने पाउं पर खड़े होने की कोशिश करते हैं, तो अभी के लिए वह बिल्कुल fit हो चुके होते हैं, तो जैसे ही उनके father उठकर खड़े हो जाते हैं, तो वह exercise करना भी start कर देते हैं, और उनके body totally fit लग रही होती हैं, जिसके साथ ही लोग फang अपनी family member से कहता है, father, mother मैं आप लोगों को कहीं पर ले जाना चाहती हूं, और इसकी साथ ही ये सब लोग space ship पर बैट कर प्लाई करना start कर लेते हैं, जिसके साथ ही father low fang से कहते हैं, तुमने अभी अभी क्या कहा क्या हमारा aunt अभी भी जिन्दा है, जिसकी साथ ही low fang कहता है, हाँ ये सच है, वर जिंदू सिटी में मौजूद है, और वही पर रहती है, और मैं सबसे पहले आपकी injury को recover करना चाहता था, जिसके बाद ही मैं आप लोगों को वहाँ पर ले कर जाना चाहता था, ताकि जाकर आप अपनी family से happy ये मिल सके, जो सुनकर उनके family के सारे member काफी ज्यादा emotional हो जाते हैं, और उसकी साथ ही बबाता दोबारा से low fang से कहती है, तो अपना time तो आपने relative को find करते हुए मुझे use कर रहे हो, और मुझे भी ऐसा नहीं तो लगा कि तुम्हारी relative को find करना इतना interesting भी हो सकता है, और किसकी साथ तुम्हें master से inheritance भी जल्दी से जल्दी receive करना होगा, क्योंकि चाहे बात जो भी हो तुम्हारे अर्थ पर रहते हुए एक human होने की qualification कम है, जिसकी वज़े से तुम्हारा एक एक second काफी ज्यादा important है, मगर उसकी साथ ही low fang बबाता से कहता है, मैं ये सब सिर्फ अपनी parents के लिए कर रहा हूँ, और मैं strong भी इसलिए बनना चाहती हूँ कि मैं अपनी family को protect कर सकूँ, क्योंकि चाहे फिर बिना किसी मकसद मैं कितना भी powerful क्यों ना बन जाऊँ, वो सब मेरे लिए mini glaze होने वाला है, मगर जैसे ही low fang ये सब बाते कर रहा होता है, तो उसकी साथ ही उसे आवीन की call आ जाती है, जो कि low fang से पूछता है, क्या तुम अपनी family को लेकर जिंग्डू सिटी जाने वाले हो, ताकि तुम जाकर अपनी grand mother से मिल सको, जिसके साथ ही low fang उसे बताता है, कि हाँ मैं ऐसा ही करने वाला हूँ, मगर ये सब तुम मुझसे क्यूँ पूछ रहे हो, जिसके साथ ही आवीन उसे बताता है, कि मुझे अभी अभी एक news मिली है, कि तुम्हारे grand mother को hospital में admit कर दिया गया है, क्योंकि उन्हें एक heart attack हुआ था, जो सुनते ही ये सब लोग और भी शौक हो जाते हैं, जिसकी साथ ही हम देखते हैं जिंग्डू सिटी के hospital को, जहां पर low fang की grand mother मौजूद होती है, और उसकी साथ ही साथ उनके पास एक लड़की बैठ कर उनकी care कर रही होती है, मगर उसी के साथ ही यहां पर door knock होना start हो जाता है, और उसकी साथ ही door के बाहर से low fang की आवाज आती है, जो की कहता है कि क्या मेरी grand mother इसी ward में मौजूद है, जिसकी साथ ही वो लड़की कुछ दरवाजे को open करती है, और low fang और उनकी family को देखकर उन्हें अंदर बुलाती है, और जैसे ही यह लोग अंदर आ जाते हैं, और उसकी साथ ही low fang की father अपनी आंट को देखकर काफी ज्यादा emotional हो जाता है, और आते ही उनके पास आ जाते हैं, और उसकी साथ ही उनसे कहते हैं, क्या आप मुझे पहचान सकते हैं, जिसकी साथ ही आंट कहती है कि तुम्हारा नाम हॉंगूओ है, क्या तुम वही हो, जो सुनते ही हॉंगूओ काफी ज्यादा खुश हो जाता है, जिसके साथ ही आन्ट उसे कहती है तुम पहले से काफी जादा बड़े हो चुके हो और देखने में तुम अपनी फादर की तरह ही लगते हो जिसके साथ ही यहां के सारे सीन बहुत ही इmotional हो गए होता है और उसकी साथ ही ग्रेंड मदर उस लड़की से कहती है जल्दी से आगे आकर अपनी अंकल को हेलो करो और उसकी साथ ही वह लुओ फांग की फादर को बताती है यह मेरी ग्रेंट डॉटर है और इसका नाम टैंग यॉंग तंग है जिसकी साथ ही वह लड़की लुओ फांग की फादर को रिस्पेक्ट पे देती है और इसकी साथ ही लुओ फांग के फादर अपनी पतनी अब अपने बेटे को आगे आकर रिस्पेक्ट देने के लिए कहता है। मगर जैसे ही ये लोग आगे बढ़ने लगते हैं, उसकी साथ ही यहाँ पर एक विलन की एंट्री हो जाती है। और यह अंदर आता है तो आते ही कहता है, क्या यहाँ पर आज कोई गैस्ट भी मौजूद है। मगर चलो अगर ये गैस्ट यहाँ पर आई गए है तो इन सब को भी वेडिंग इन्विटेशन लिस्ट में एट कर लो। जिसके साथ ही वह लड़की उस विलन से कहती है, वेंग जिंगान तुम्हें ज्यादा बात करने की कोई जरूरत नहीं है। ज्यान कहता है, मैं सिर्फ तुम्हारे साथ शादी ही करना चाहता हूँ, क्या मैं इसमें कुछ गलत कर रहा हूँ, तुम्हें अच्छे से इस बात का पता होना चाहिए कि इस दुनिया में काफी ऐसे लोग मौजूद हैं जो की मेरे साथ रहना चाहती है, और मेरे साथ जिसकी साथ ही लड़की चाकू उठा लेती है, मगर उसी के साथ ही वेंग जिंग्यान उसे कहता है, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं जितना भी बुरा इंसान नहीं हूँ और उसकी साथ ही साथ मुझे चाकू और दन को देखकर बहुत ही बुरा लगता है, और इसकी साथ ही वेंग जिंग्यान उस लड़की को blackmail करना शुरू कर देता है, मगर जैसे ही वेंग जिंग्यान ये सब कर रहा होता है तो उसका ध्यान इस बात पर मौजूद ही नहीं होता कि उनके सामने कौन खड़ा है, मगर जैसे ही वो अपने हाथ से चाकू को नीचे गिरा था है तो उसी की साथ ही वो लड़की काफी ज्यादा एमोशनल हो जाती है मगर लूओ फांग उस चाकू को नीचे गिरने नहीं देता और अपनी मेंटल स्ट्रेंथ का इस्तेमाल करते हुए उसे अपने पास बुलाता है और उसकी साथ ही उन सब की एक्टीग को देखकर क्लाप्स करने लगता है जिसकी साथ ही वैंग जिंग्यान उसे कहता है तुम कि अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक भी जरूर कर देना